राम राम, सत श्री अकाल सारे भाइयों भाई। आपके अपने YouTube channel Sukhbir Dhanda dairy farm में आप सब भाइयों का स्वागत है। जो भी भाई चैनल से नए जुड़े हैं, वीडियो को देख पा रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगा घंटी का बटन ज़रूर दबा लें ताकि आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप सब भाइयों को मिलता रहे। जो भाई फेसबुक पेज से जुड़ना चाहते हैं, ढांडा मुर्रा फार्म के नाम से अपना फेसबुक पेज है, उसको लाइक करें, फॉलो करें और वीडियो अच्छी लगे तो वहाँ पर भी शेयर करें भाई। आज आप सब भाइयों को अपने ही डेयरी फार्म पर एक झोटी दिखाएँगे भाई। इसकी क्वालिटी को देख के आप दूसरे भी कह सकते हैं, हाँ तीसरे भी कह सकते हैं। देखो जो पशु खरीदा हुआ है उसमें पक्का कन्फर्म कह नहीं सकते भाई, ये दूसरे भी हो सकती है और तीसरे भी हो सकती है। लेकिन जो झोटी में क्वालिटी है वो सारी टॉप की है, एक नंबर की क्वालिटी लिए हुए है झोटी। जो अडर है वो इसका आधा अडर मानो भाई अभी, क्यों इसका खीस आधे के लगभग निकला हुआ है, अभी तो आधा अडर है। जब इसका पूरा अडर था तो भाई बहुत ये कह सकते हैं कि भाई पीछे की तरफ बहुत ज़्यादा निकला हुआ अडर था। ये अभी कोई घंटा दो घंटा पहले ही अपने फार्म पे पहुंची थी। पूंछ है इसकी जो पूरी जेड ब्लैक है, अभी पूरी तरह बोड़ा सारा खाली किया नहीं है और इसने एक मेल काफ को जन्म दिया हुआ है। लेकिन जब भी ये खींच से खाली होने के बाद जब अपने पूरे रंग रंगत पे आएगी, पूरे अडर के जोश पे आएगी तो भाई बहुत ही अच्छा अडर होगा। लंबाई पतली गर्दन की और बढ़िया चेहरे की झोटी है, सींग छोटा है वो आप देख सकते हैं, और थनों का जो गैप है वो बहुत ही शानदार है। इतना ही आगे से आगे वालों का, इतना ही पीछे से पीछे वालों का। ये देखें पीछे की तरफ अभी भी बहुत अडर निकला हुआ है, लेकिन जब ये पूरी रंगत पे आएगी, अभी तो आधा बोला मानो खीस कह सकते हैं अपन निकला हुआ है भाई झोटी का, लेकिन जब ये पूरे रंगत पे आएगी तो भाई अडर ऐसा हो जाएगा बहुत ही शानदार। दूध की बात करें भाई, दूध तो देखो चुआई इतनी शानदार है, सील है झोटी, खाने पीने की बढ़िया है। देखो अपने आई है तो आंदे ही खाने पीने लगी और सील भी स्वभाव की बहुत अच्छी है। तो कहने को तो मैं भी कह दूं भाई इतना दूध देगी, लेकिन झोटी अच्छा दूध देगी। एक कोई टारगेट तो होता नहीं कि भाई पशु का ये टारगेट कह दिया भाई सेल करने के लिए, लेकिन झोटी अच्छा दूध देगी, अच्छी चुआई की है और थन भी बहुत टॉप क्वालिटी का लग रहा है। आप देख सकते हैं भाई कल्ला कल्ला थन है और जो अडर पर है वो नसें भी बहुत अच्छी निकली हुई हैं और पतली चामी की झोटी है। एक भाई का कमेंट था कि भाई चामी एक तो मोटा चाम हो वो बहुत कम दूध निकाला है भाई कोई हजारों में एक, और जो पतली चामी ही की झोटी हुए हैं वो भाई लगभग अच्छी दुधारू झोटियाँ निकले हैं। एक हड्डी इसके ऊपर आप देख सकते हैं, एक हड्डी है। ए, कई भैंसों के तीन हड्डियाँ हुए हैं, तीन हड्डियों वाली निकाले हैं दूध कोई छिदी छिदी, और जो एक हड्डी वाली है वो कोई हज़ारों में एक नकली निकला है भाई। लेकिन जो झोटी की क्वालिटी है, उसमें आप ये कह सकते हैं कि भाई अच्छे दुधारूपण के लक्षण हैं। और अडर है जो जब ये खाली होकर दोबारा भरेगा तो भाई बहुत शानदार अडर बनेगा। जेड ब्लैक है पूंछ और ब्याने के बाद आपको ही पता है भाई जब पशु एकदम टूट सा लिया है, फिर भी झोटी बहुत शानदार बनी हुई है। और ये कल शाम की ब्याई हुई है तो इसी से आप ज़्यादा बोला झोटी का निकला हुआ है तो और जब इसके अगर अडर में पूरा खींच होता तो आप देखते कि भाई एक अलग सा ही रूप होता झोटी का। ये इसने मेल का आपको जन्म दिया हुआ है, मेल का पूरा हैवी है, जेड ब्लैक पूंछ है इसकी भी भाई, ये भी इसने पूरा हैवी बच्चे को जन्म दिया हुआ है। ये देखें इसकी चुआई भी भाई पिछले थनों की, अगले थनों की सारी करके, वो एक इस पे भाई कोई धार में छींट नहीं है, कोई वो नहीं है। फोली चुआई की झोटी है। कोई भी छींट छप्पा नहीं है झोटी के चुआई में। ऐसा ही पुसाव है भाई। देखो धीरे धीरे खाली होने पे और उसके बाद झोटी जब दूध से चलेगी, अलग ही रूप होगा। पिछले थनों की चुआई आपने देखी, अब दोबारा फिर अगले थनों की चुआई करके दिखाएँगे भाई। मोटी चुआई की और फोली चुआई की वो है। और देखने में जो थनों का गैप है वो एक अलग सा ही सुंदरता को इसकी को वो कर रहा है। तो आप सब भाइयों को ये झोटी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ भाई। लास्ट तक वीडियो को देखने के लिए आप सब भाइयों का तहे दिल से धन्यवाद है जी।